हेलो यूट्यूब फैमिली, मैं Mamta Singh, my YouTube channel Mamta है संतोष ब्लॉग में स्वागत है। फ्रेंड नमस्ते, गुड मॉर्निंग। घड़ी में बज रहे हैं आठ। और फ्रेंड्स आप लोग को मैं दो दिन ब्लॉग नहीं दे पाई, उसके लिए सॉरी फ्रेंड। क्यों? क्योंकि मेरा तबीयत ठीक नहीं था, इसलिए शॉर्ट वीडियोस आप लोग से मैं जुड़ी थी। तो आप लोग बहुत ज़्यादा प्यार और सपोर्ट दिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो फ्रेंड्स आप लोग को मैं बता दूँ, सुबह का टाइम है, बच्चे लोग स्कूल चले गए हैं और बाबू लोग का पेपर चल रहा है, तो आठ बजे ही निकल गए थे घर से। तो यहाँ पर मैं बच्चे लोग चले जाते हैं तब मैं घर का सारा काम कर रही हूँ। और फिर से आप लोग को मैं बता दूँ, मतलब मेरे काम में मेरे परिवार वाले भी बहुत ज़्यादा साथ और सपोर्ट देते हैं। और ऐसा ऐसा परिवार तो नसीब वालों से ही मिलता है। मेरे आप लोग को बता दूँ फ्रेंड्स, जो कि मेरे काम में मेरे फैमिली वाले बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। उन लोग को सपोर्ट के बिना मैं आगे बिल्कुल नहीं बढ़ पाऊँगी, तो उन लोग का सपोर्ट सबसे ज़्यादा है। तो आप लोग को बता दूं फ्रेंड्स, मेरा तबीयत अब बहुत ही ठीक है पहले से, और देख सकते हैं किस तरह से मैं जो <laughs> मतलब मुरझा गई हूँ। और फ्रेंड्स यहाँ पर मैं सारे घर को अच्छे तरह से झाड़ू लगा रही हूँ, क्योंकि दो दिन तबीयत ठीक नहीं था, इसलिए मैं जो कि काम पर, घर के कामों पर ध्यान नहीं दे रही थी। और यहाँ पर फ्रेंड्स देख सकते हैं मैं आंगन, नीचे का आंगन जो कि झाड़ू लगा रही हूँ, ऊपर से लगाते हुए नीचे का आंगन है वो भी लगाऊंगी। पापा जी मेरे काम में भी मदद करते हैं, लेकिन इस इस समय खेत में बहुत सारे काम आ गए हैं, तो पापा जी खेत में अपना काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर बच्चे लोग जाने के बाद ही मैं घर का सारा काम शुरू करती हूँ, और क्योंकि सुबह बच्चों लोग का टिफ़िन तैयार करना, बहुत सारे ऐसे काम हैं जो कि करना पड़ता है। तो यहाँ पर बच्चे चले जाते हैं तभी मैं अपना काम स्टार्ट करती हूँ। तो यहाँ पर ऊपर से झाड़ू लगाने के बाद फिर मैं नीचे सारे रूम में झाड़ू लगा रही हूँ। और फिर देख सकते हैं, मैं आप लोग को बता दूँ, मतलब नीचे का भी मैं दो दिन नीचे झाड़ू नहीं लगा पाई, पापा जी ही लगा रहे थे, क्योंकि मेरा तबीयत ठीक नहीं था, बिल्कुल ठीक नहीं था। मैं मतलब किसी तरह खाना बना ले रही थी बस। फ्रेंड्स बता दूं कि और कोई काम हमसे नहीं हो पा रहा था, बहुत ज़्यादा कमज़ोरी हो गया था, लेकिन दवा खाने से और थोड़ा सा पहले से बहुत ही अच्छा हो गया है। तो मैंने सोचा घर का काम स्टार्ट करती हूँ। और एक दो दिन पहले आप लोग को मैं घर से काम का शुरुआत में थोड़ा सा की थी, ज़्यादा नहीं, फिर थोड़ा सा ही। तो मैं आज दो दिन बाद आप लोग को ब्लॉग दे रही हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं सारे कपड़े लाई हूँ, बाबू का है, पापा जी, हस्बैंड सबका है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा निरमा भिगो के कपड़ा रख दूँगी, दस मिनट बाद धुलूँगी, सारे काम कर लूँगी। फिर उसके बाद तो यहाँ पर मैं फ्रेंड्स आप लोग अभी जो कि झाड़ू लगा दी हूँ, पोछा भी लगा रही क्योंकि धूप भी बहुत ही अच्छे से कस के धूप हो रहा है और गर्म की तरह, मतलब गर्मी की तरह धूप लग रहा है फ्रेंड। तो यहाँ पर मैं सुबह मतलब दस बजे तक सारे काम कर लेती हूँ। और यहाँ पर फिर मैं निरमा निरमा थोड़ा सा डालने के बाद कपड़े जो कि भिगो के मैं रख दूँगी। और जो भी काम है फ्रेंड्स यहाँ पर मैं उसको भी अभी करूँगी। यहाँ पापा जी कुछ कपड़े थे, मैं गई हूँ लेके आई हूँ, उसको भी भिगो के रख देती हूँ। तो दस मिनट बाद करूँगी फ्रेंड्स। यहाँ पर मैं कपड़ा भिगो ही रही थी तब से मतलब आपको कई बार अपने ब्लॉग में दिखाई भी हूँ। तो आ गए थे तो इनका तो मेरा डेली का काम है तो मैंने सोचा इसको भी आप लोग को मैं दिखा देती हूँ नए मेहमान को। तो इनको भी मैं चावल दूँगी, चावल देने के बाद फिर तो यहाँ पर घर का जो कि झाड़ू वो हो गया है फिर अभी पोछा लगाना बाकी है। तो देख सकते हैं थोड़ा सा मेरा आँगन मतलब फ्रेंड्स है बालकनी जैसा है। और यहाँ पर मैं जो कि अच्छे से पोछा भी लगाना बाकी है, बच्चे चले जाते हैं तभी मैं पोछा लगाती हूँ पूरे घर को। तो यहाँ पर मैं अच्छी तरह से सारे घर को पोछा लगा रही हूँ फिर और फिर उसके बाद मैं नहाने के बाद, कपड़ा धुलने के बाद, उसके बाद फिर आप लोग से मिलती हूँ सारा काम करने के बाद फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड, मैं नहाने के बाद मैं फ्रेंड्स आप लोग को बता दूँ, मैं बाल भी धुली हूँ क्यों क्योंकि कल शनिवार हो जाएगा, शनिवार के दिन पूजा और हनुमान चालीसा पढ़ना पड़ता है। तो मैं बाल धुली हूँ फ्रेंड्स शुक्रवार के दिन, आप लोग को शनिवार को मेरा ब्लॉग देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर मैं नहाने के बाद पूजा कर रही हूँ और घड़ी बज रहा था दस। तो यहाँ पर मैं पूजा करने के बाद से तो आप लोग को बता दूँ, मैं भगवान जी का आशीर्वाद ले ले लेती हूँ और आप लोग का साथ सपोर्ट इसी तरह बना रहे। तो भगवान का भी जो कि फैमिली का साथ हो और भगवान का साथ हो और यूट्यूब फैमिली का साथ हो तो कोई भी कष्ट हो मतलब वो दूर हो जाता है। तो यहाँ पर मैं भगवान जी का भी आशीर्वाद ले रही हूँ, मेरा परिवार इसी तरह बना रहे। और फिर सभी मैं नाश्ता अभी करना बाकी है क्योंकि अभी मैं बाल धुली थी तो अभी जो कि फिर थोड़ा क्रीम लगा लेती हूँ। और थोड़ा सा मैं बिना सिंदूर के मतलब सिंदूर लगाने के बाद उसके बाद मैं नाश्ता करती हूँ। तो मैं बाल धुली थी फिर इसीलिए मैं सिंदूर जो कि लगाऊंगी और बिंदी जो कि मेरा माथे पर से हट गया है। कहा जाता है सुहागन को बिंदी हमेशा माथे पर लगा रहना चाहिए। तो यहाँ पर मैं बिंदी एक लगा लेती हूँ फिर और सिंदूर। और उसके बाद नाश्ते में क्या करूँगी आप लोग को भी बताऊँगी, ज़्यादा कुछ नहीं फिर। तो यहाँ पर मैं देख सकते हैं फिर बाल में कंघी भी करना बाकी है तो अभी नहीं करूँगी, थोड़ा बाल गीला है तो थोड़ा अच्छा लग रहा है फ्रेंड, जो कि सर इतना ज़्यादा दुख रहा था लेकिन बाल धुलने से जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है, ठंडा ठंडा सर लग रहा है, अच्छा लग रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं ज़्यादा मैं मेकअप नहीं की हूँ फ्रेंड, ज़्यादा मतलब मेकअप घर पर बहुत ज़्यादा मेकअप भी मैं नहीं करती हूँ। अगर कहीं जाना होता तभी मैं बहुत हल्का मेकअप करती हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं, उसे मेकअप हमको आता नहीं है फ्रेंड ज़्यादा, जो भी आता है आप लोग को मैं करके ही दिखाती हूँ। तो यहाँ पर मैं एक बाल में जूड़ा बना लेती हूँ फ्रेंड। और भैया जी जो कि नौ बजे दूध दे के जाते हैं, मतलब नौ साढ़े नौ बज जाता है, दस भी बज जाता है फ्रेंड। तो यहाँ पर मैं दूध रख दी हूँ गैस पर गर्म होने के लिए। तो दूध जब से गर्म होगा और अपने लिए कुछ खाने के लिए निकाल लेती हूँ, क्योंकि दो दिन से दो तीन दिन से मैं अच्छे से खाना नहीं खा रही थी, मन ही नहीं कर रहा था फ्रेंड, फीवर था इसीलिए। तो यहाँ पर मैं आ, मेरा मन बहुत ज़्यादा कर रहा था चावल दाल चोखा मैं बनाई थी फ्रेंड, सब्जी भी था, मतलब पत्ता गोभी का मैं सब्जी नहीं ली हूँ, मैं चोखा अपने लिए बनाई हूँ। तो यहाँ पर बहुत दिनों के बाद मैं चावल खा रही हूँ फ्रेंड, मतलब तीन चार दिन के बाद में चावल खा रही हूँ तो गर्म चावल है फिर तो ये नुकसान भी नहीं करेगा और गर्म चावल मैं खा भी लेती हूँ। तो यहाँ पर खाना मैं खा लेती हूँ फ्रेंड्स, आप लोग भी खा लीजिए। यहाँ पर देख सकते हैं मेरे बच्चे लोग आ गए हैं स्कूल से पेपर दे के, तो मैं वही पूछ रही थी कि पेपर कैसा बना है, तो बोले मम्मी अच्छा हुआ। और यहाँ पर मस्ती भी कर रहे हैं और मैं बोल रही हूँ आप इनर पहने बिट्टू, आप थोड़ा टी शर्ट डाल लीजिए और चलिए कुछ खा लीजिए। तो वही हमारे साथ मस्ती कर रहे हैं अपने, और इनके दोस्त का मतलब बर्थडे है, मतलब जन्मदिन है, तो ये बता रहे थे, गिफ्ट भी ले गए थे और इनके दोस्त मेरे बाबू को इनवाइट भी किए हैं, तो मतलब कोई जाएगा नहीं क्योंकि पेपर चल रहा है इसलिए फिर। तो यहाँ पर देखते हैं मोबाइल हमसे ले रहे हैं, मोबाइल ले रहे हैं देखने के लिए। और देखते देखते सारे बच्चे, मैं भी सो गई थी फ्रेंड, क्योंकि दोपहर में नींद आ जा रहा है, दो घंटे के लिए सभी लोग सो जा रहे हैं और दोनों बच्चे भी सो रहे हैं, सोए थे और मैं भी सोई थी। तो यहाँ पर आप लोग को बता दूँ फिर कि बच्चे लोग घड़ी में बज रहा था चार और मैं वो मतलब बोली उठिए बेटा चार बज गया है। तो यहाँ पर बाबू को प्यास भी लगा था और मेरे बाबू का भी फीवर हो गया था फ्रेंड, दो दिन मतलब बाबू को फीवर हो गया था, उनका भी तबीयत ठीक नहीं चल रहा था। मेरे साथ साथ मेरे बाबू भी को मतलब फीवर हो गया था। तो यहाँ पर बोल रहे हैं मम्मी कुछ बनाइए चटपटा खाने के लिए, तो मैंने कहा क्या बनाए, तो बोल रहे हैं, मैंने कहा कि रोटी बना दी गर्मा गर्म, चावल तो नहीं मिलेगा क्योंकि फीवर है सब, इसलिए ठंडा चावल किसी को नहीं मिलेगा। तो बोल रहे हैं कि नहीं मम्मी हमारे लिए पूड़ी बना दीजिए। तो हम कि हाँ, <laughs> तो ये मैं हंस रही थी, पूड़ी मतलब पूड़ी उनको खाने का मन है, तो मैंने कहा चलिए ठीक है बनाते हैं पूड़ी। और चावल फ्रेंड्स मतलब चावल है हमारे यहाँ, मतलब बचा है सुबह का है, तो उसको गर्म करके मतलब फ्राई करके सभी लोग खा लेते हैं। तो थोड़ा सा था तो मैंने सोचा कि रहने दीजिए, शाम को उसको फ्राई कर दूँगी और बच्चे लोग भी, हम भी, भी हाँ सिर्फ फैमिली सभी लोग खा लेंगे। तो यहाँ पर बच्चे लोग का मन है खाने के लिए पूड़ी, तो मतलब आ, सब मेरे साथ ऐसा मतलब सभी लोग मेरे फैमिली के मतलब सपोर्ट तो करते हैं और ऐसे परिवार तो नसीब वाले से मिलते हैं फिर। तो थोड़ा सा आसपास के लोग हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा जलते हैं, तो हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। फिर आप लोग बहुत ज़्यादा सपोर्ट है, प्यार देते हैं। फैमिली का सपोर्ट हो तो कोई भी कुछ भी कहे उससे फ़र्क नहीं पड़ता है फिर। तो पति जी देव जी हमारे पर भी गुस्सा हो गए थे, क्यों? क्योंकि थोड़ा सा मैं बाबू लोग को डांट दी थी किसी कारण से फिर, तो वही वो भी गुस्सा होके चले गए थे। तो यहाँ पर मैं गर्मा गर्म चाय पूड़ी निकाल रही हूँ और यहाँ पर ले हैं बाबू मलाई और चीनी और पूड़ी बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड। तो फ्रेंड देख सकते हैं शाम का ब्लॉग है। तो फ्रेंड्स यहाँ जो कि आप लोग को मैं बता दूँ, थोड़ा सा मैं कल शाम को ब्लॉग बनाना स्टार्ट की थी, लेकिन आप लोग को मैं नहीं दे पाई, उसके लिए सॉरी, क्योंकि फ्रेंड थोड़ा सा काम आ गया था घर पर और काम मैं करने लगी, इसलिए मैं आप मैंने सोचा कि आप लोग को मैं दो मतलब कि एक ही में कल और परसों का दोनों वीडियो मतलब आप लोग को मैं एक ही में दे देती हूँ। तो फ्रेंड्स शाम भी हो गया है और मैं यहाँ पर आप लोग को बता बता दूँ फ्रेंड कि थोड़ा सा मैं सूर्य भगवान को जय की, उसके बाद मैं थोड़ा सा आटा को गूँथ लूँगी क्योंकि बच्चे लोग को भी भूख लग गया था। एक कल शाम का है ब्लॉग फ्रेंड्स, थोड़ा सा मैं शाम का मैं स्टार्ट की थी और यहाँ पर मैं आटा मैं ली हूँ थोड़ा सा फ्रेंड, और यहाँ पर मेरा सीरियल दे रहा था, मैं वही देख रही थी खड़ी होके। और आप लोग को बता दूँ फ्रेंड कि आ, मतलब थोड़ा सा मौसम चेंज होने के कारण फीवर सभी को हो रहा है, मतलब एक को हो रहा है तो दूसरों को भी हो जा रहा है, थोड़ा मौसम चेंज हो जाने के कारण। तो यहाँ पर मेरा तबीयत ठीक हुआ तो मेरे बाबू, छोटे वाले बाबू को फीवर हो गया। तो देख सकते हैं फिर मैं दो दिन से खाना मतलब बिल्कुल नहीं खा रही थी, मतलब खा रही थी फिर बहुत ही हल्का, अच्छा नहीं लग रहा था। तो मेरा फेस ये देख सकते हैं किस तरह से हो गया है। <laughs> तो मेरे फेस पे मत जाइएगा। फिर यहाँ पर आप लोग को बता दूँ, फिर मैं कल आ, कल शाम को थोड़ा सा मतलब चार बजे से स्टार्ट की थी और बिल्कुल मन नहीं कर रहा था फिर, इसलिए मैं नहीं एडिट की और आप लोग को मैं नहीं दे पाई, उसके लिए सॉरी। तो यहाँ पर मैं आटा गूँथ ले रही हूँ फ्रेंड, क्योंकि शाम होने वाला है। अभी छत पर थोड़ा सुखन भी डाली हूँ, उसको भी मतलब समेटना है। और थोड़ा सा तबीयत ठीक हुआ था फ्रेंड, तो मैंने थोड़ा धूप भी बहुत अच्छा है और इसको थोड़ा सा मैं जो भी चीज़ें घर में गृहस्थ मतलब घर में जो भी चीज़ें ख़राब होती है किचन से लेके, उसको धूप में मतलब डालने से काफ़ी लंबे समय तक चलता है। तो मैं वही मैं डाल डाली थी फ्रेंड। और यहाँ पर मैं आटा गूँथ ले रही हूँ। बाबू लोग भी गए हैं खेलने, खेल के आएंगे तो बोले मम्मी को बहुत ज़ोर से भूख लगी है। तो मैंने कहा ठीक है बेटा आप खेल के आइए, मैं बनाते हैं कुछ। तो यहाँ पर मैं देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पर मैं आटा गूँथ रही हूँ अपना सीरियल जो कि मैं देख रही हूँ। और दवा भी मैं फ्रेंड्स शाम को खाई, मतलब दोपहर वाला खाई थी, और शाम को भी खाना है, शाम को बाबू को भी दवा खाना है क्योंकि उनको भी फीवर हो गया था। तो बच्चों को कुछ हो जाता है फ्रेंड्स तो मतलब कि अच्छा नहीं, आ, मैं झेल लूँ लेकिन बच्चों लोग को कुछ ऐसा चीज़ ना हो जो कि आ, मतलब अच्छा नहीं लगता है। बच्चे जो कि हंसते खेलते मुस्कुराते शैतानियाँ करते अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पर जो कि पतिदेव जी भी दवा लाए थे बाबू के लिए, हमारे लिए भी। तो यहाँ पर मैं आटा गूँथ के फ्रेंड्स रख दे रही हूँ और चलिए चलते हैं छत पर, जो सुखन डाले उसको भी समेटते हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स शाम भी होने वाला है और ठीक मेरे छत पर देख सकते हैं आम का जो बाउल है फ्रेंड्स, इसमें आम छोटे छोटे लग रहे हैं। तो मेरे छत पर ठीक पीछे तो आप लोग को मैं ये भी दिखा दे रही हूँ। और यहाँ पर फ्रेंड्स देख सकते हैं है हल्दी, उबला हुआ थोड़ा सा मैं हल्दी डाली थी फ्रेंड्स। तो यहाँ पर जो सूखा है फ्रेंड्स उसको इस तरह से डंडे के सहायते से जितने मतलब धूल गर्दे हैं उसको इस तरह से मैं पीटूँगी। उसके बाद फिर इसको अच्छे से झाड़ूँगी तो तैयार हो जाता है हल्दी पीस, मतलब पिसा के मशीन में इसको हल्दी तैयार किया जाता है गांव साइड में फिर। तो यहाँ पर आप चाहे तो ओखर खलबट्टे में, ओखर में और आप इसको भी कूट सकते हैं। लेकिन फिर हमें हमारे छत पर बहुत सारा था तो मैं बहुत सारा था फ्रेंड, तो मैंने सोचा मोंगरी जो डंडे हैं फ्रेंड, डंडे से ही इसको पीटती हूँ। जो धूल देख सकते हैं फ्रेंड, जो धूल है अच्छे से वो झड़ जाएंगे। तो यहाँ पर मैं फ्रेंड थोड़ा सा तबीयत ठीक हुआ था क्योंकि मैं तीन दिन से छत पर भी नहीं आ रही थी, तबीयत ठीक नहीं था इसीलिए फ्रेंड। तो मैंने सोचा ये भी काम अपना घर का कर लेती हूँ, ये भी तो ज़रूरी है फ्रेंड। और घर के बहुत सारे ऐसे काम थे फ्रेंड्स कि मैं नहीं कर पा रही थी तबीयत ख़राब हो जाने के कारण। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पर मैं डंडे के सहायते से अच्छे से जो कि इसको मैं पीट लूँगी। अभी सूखा नहीं फ्रेंड, हल्का वो है। तो ये अभी करीब दस दिन के बाद ही ये पीस मशीन में मतलब ये हल्दी तैयार होगा। तो इसको इसी तरह से मैं मोंगरी की सहायता से मतलब डंडे की सहायता से इसको पीट लूँगी। और गांव में फ्रेंड्स मतलब इसी तरह तैयार किया जाता है। बहुत सारे गांव में हल्दी वो मतलब लगाया जाता है। तो खल बट्टे में किस तरह मतलब थोड़ा रहता है फ्रेंड्स तो खल बट्टे में भी यूज कर सकते हैं। अगर बहुत सारे तो आप चाहे तो इस डंडे के सहायते से आप इसको हाँ, जो धूर है फ्रेंड, जो इसमें छोटे छोटे रेशे होते हैं वो आप इस डंडे से मतलब पीटने से जो डन रेशे हैं वो टूट जाते हैं और आपका बहुत ही अच्छा फ्रेश हल्दी आपका निकल के आएगा। तो जितने मतलब हल्दी फ्रेश वो मतलब पके हुए थे तो फ्रेंड देख सकते हैं इस जगह में एक जगह मतलब करके इसको अच्छे से डंडे की सहायता से मैं इसको का, मतलब धूर है इसको मैं निकाल लूँगी। तो इसी तरह मैं हल्दी तैयार करती हूँ फ्रेंड। और बहुत सारे अभी जो हल्दी का सीज़न भी आ रहा है फ्रेंड्स, खेत में लगेगा तो आप लोग को भी वो मैं दिखाऊंगी। तो ठीक पीछे मेरे देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है, जो कि आम का जो बाउल है फ्रेंड, छोटे छोटे फल है, कितने सुंदर लग रहे हैं ठीक मेरे पीछे और काफ़ी प्यारे लगते हैं फ्रेंड। और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं शाम भी हो गया है और बाबू लोग पढ़ाई कर रहे थे। यहाँ पर मैं बाबू को बोल रही थी बेटा सात बज गया, देख देख सकते हैं फ्रेंड ठीक मेरे पीछे घड़ी भी है, सात बज रहा है। तो मैंने कहा बाबू आप दवा भी खा लीजिए क्योंकि सात बज गया है। तो यहाँ बोल रहे हैं मम्मी ठीक है आप दीजिए मैं खा लेती हूँ, क्योंकि उन लोग का पेपर है फ्रेंड, इसलिए पढ़ाई अपना कर रहे हैं। और यहाँ पर मैं पानी अभी बाबू को लेके आ रही हूँ और उसके बाद दवा दूँगी। और जो भी फ्रेंड्स आप लोग को गलती लगे मेरे ब्लॉग में प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप लोग बताया करिए, मैं और अच्छे से सुधारने की और बनाने की पूरी कोशिश करूँगी। तो फ़िलहाल इस टाइम कहीं नहीं जा रही हूँ फ्रेंड, क्योंकि मेरा तबीयत ठीक नहीं था, इसलिए मैं घर के ही आप लोग को ब्लॉग दे रही हूँ, रोटीन शेयर कर रही हूँ। और कहीं जाती हूँ तो ज़रूर आप लोग को मैं बताई भी हूँ कि मैं दुख हो सुख हो कहीं भी जाती हूँ आप लोग को ज़रूर मैं ब्लॉग बताती हूँ, दिखाती भी हूँ और देती हूँ। तो फ़िलहाल मैं तीन दिन से चार दिन से फ्रेंड्स कहीं नहीं जा रही हूँ क्योंकि घर पर ही हूँ और अभी फ़िलहाल कहीं नहीं जाना है फ्रेंड, क्योंकि तबीयत अभी बिल्कुल अच्छा नहीं है। और यहाँ पर बच्चे लोग अपना पढ़ाई कर रहे हैं, देख सकते हैं कोई पेंसिल छिल रहा है तो कोई लिख रहा है, मतलब दोनों बच्चे इसी तरह अपना पढ़ाई करते हैं। तो कौन सा सब्जेक्ट का पढ़ाई कर रहे हैं आप लोग को भी वो मैं सुनवाती हूँ फ्रेंड्स।
Leaves. There are, there are use of leaves. Decorating the house, prepare the medicine, the seeds of some plant.
तो फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पर बच्चे लोग जो कि आपस में रिवीजन कर रहे हैं और पढ़ाई मतलब कि आपस में बात भी कर रहे हैं, कौन कौन सा आएगा सब्जेक्ट में, मतलब पेपर में, वही सब आपस में बात कर रहे हैं, पेंसिल को मतलब बना रहे हैं, बिगाड़ रहे हैं, ये सब करते हैं। तो यहाँ पर आप लोग को मैं बता दूँ कि मेरा थोड़ा तबीयत ठीक नहीं था, यहाँ पर मैं लेटी हूँ, मेरे फेस पर मत जाएगा फ्रेंड, मेरा तबीयत ठीक नहीं है। और यहाँ पर बाबू बोले मम्मी ऐसे पोज करिए वैसे पोज करिए, तो यहाँ मैं पोज भी कर रही हूँ, बाबू के साथ मस्ती भी कर रही हूँ, बाबू पढ़ाई भी कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स आज का मेरा ब्लॉग कैसा लगा, अच्छा लगेगा तो प्यारा सा कमेंट दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय, thank you, नमस्ते।